हेलो जयंत, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल naukari Tak पे। आशा आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और जहां भी होंगे खुश होंगे। आज का जो वीडियो होगा वो वीडियो एक्चुअली आप सभी के लिए इस मुद्दों पे होगा, क्योंकि आज मैं देख रहा हूँ कि नियमावली पे न्यूज़ एटीन पे भी चल रहा था। रजनीश भाई जी हैं जो न्यूज़ एटीन के वरिष्ठ पत्रकार हैं, वो हमेशा सातवें चरण की आवाज़ को हमेशा बुलंद करने का काम किए, उठाने का काम करते हैं और खासकर शिक्षक अभ्यर्थियों का वो बहुत ज़्यादा साथ देते हैं, उनके लिए तहे दिल से शुक्रिया अदा। उन्होंने ट्वीट किया है, ट्वीट पे उन्होंने एक बात लिखा है, मैंने वो वो पॉइंट लास्ट में लिखा है कि रजनीश भैया, बिंदु तो बहुत है लेकिन रजनीश भैया का खबर ओरिजिनल होता है। खैर एनीवे, भले शिक्षा मंत्री या मुख्यमंत्री साहब झूठ निकल जाए, लेकिन ये पत्रकार है तो किसी का पक्षपात तो करेंगे नहीं। तो इनके ट्विटर हैंडल से इन्होंने ट्वीट किया अपने ट्विटर हैंडल से कि कल छः को कैबिनेट की बैठक है और शाम लगभग चार या पाँच बजे से कैबिनेट की बैठक होगी, उसमें मुख्यमंत्री जी अध्यक्षता करेंगे। तो हो सकता है कि होली, सबसे पहले आप सभी को होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। होली जो है एक बहुत बड़ा पर्व है, हो सकता है कि मैंने लिखा है क्या होली में मिल सकती है खुशखबरी, क्या होली में मिल सकती है खुशखबरी। अगर कम से कम नियमावली भी दे दे, जिस नियमावली पे बहाल होंगे, तो एक विद्यार्थियों के बीच एक का खुशी का पल आ जाएगा कि जब नियमावली आ गया तो बहाली भी आ ही जाएगा। तो मैं भगवान से मनाता हूँ और नीतीश जी को भी सद्बुद्धि तो है ही, और सद्बुद्धि दे दे। सुनने में आया कि वित्त विभाग से भी पास हो गया है, कैबिनेट बैठक सात को होनी थी, छः को कर दिया गया। क्या पता कल सातवें चरण के जो शिक्षक बहाल होंगे उसके लिए नियमावली आ जाए। ऐसा मैं खंडन कर नहीं रहा हूं, ऐसा अनुमान है, ये मेरा अपना अनुभव, बल्कि एक लगता है कि आ जाए, लेकिन इस पर अभी तक हम कुछ नहीं बोलेंगे, वो तो कल ही पता चलेगा। आप भी इंतजार में रहते हैं कि नियमावली आ जाए, नोटिफिकेशन आ जाए, वो तो कैबिनेट की बैठक में आपको पता चल जाएगा। लेकिन पॉजिटिव थॉट्स रखिए। कल कल शाम चार बजे से कैबिनेट की बैठक है, होली की मिल सकती है खुशखबरी, ये कल ही पता चलेगा। या दुख होने की बात नहीं है, चंद नेताओं के चक्कर में दुखी नहीं होना है, नहीं आएगा कोई बात नहीं, होली अच्छे से मनाना है, ये हम आपको हम कहेंगे। नई नियमावली पर लगेगी मुहर, वही बात चल रही है, अभी न्यूज में भी चल रहा है, तो देखते हैं कल क्या होता है। उतने दिन कल भी देखते हैं, कल भी इंतजार करके देखते हैं। जब तेजस्वी जी बोली बोली दिए, थोड़ा इंतजार का मजा लीजिए, मजा तो देखते हैं कितना मजा देने का काम करते हैं। मुख्यमंत्री जी ने शुरू की पहल, मुख्यमंत्री जी ने शुरू की पहल, यानी इस बात को गंभीर मुद्दा उन्होंने लिया है बहाली को लेकर, क्योंकि उनके भी ट्विटर हैंडल से हमेशा ट्वीट आता है, सवा तीन लाख कभी दो लाख, लेकिन कुछ पता नहीं। उन्होंने शिक्षा मंत्री का भी क्लास लिया था विधानसभा सत्र में, आपको पता ही है। तो देखते हैं मुख्यमंत्री जी की बात कहाँ तक सत्य होती है नियमावली के लेके, और सातवें चरण में कौन कौन अप्लाई करेगा, ये मुद्दा मेन है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मैंने इस पे वीडियो भी बनाया है। सातवें चरण पे कौन कौन अप्लाई करेगा, इसमें मेन हम ये लेके चले हैं, क्योंकि आपको पता है बिहार में seventh phase कब शुरुआत होगी ये तो कोई पता नहीं है, लेकिन seventh phase इसमें कौन कौन अप्लाई करेगा। फिर इसमें एक क्वेश्चन बहुत अच्छा होगा सर, जो अभ्यर्थी चूंकि दो हज़ार बीस, दो हज़ार बीस से बाईस सेशन, इसमें जो भी बी एड डी एल एड किए हैं उनका तो आप CTET भी क्वालिफाइड हो गया और साथ में डिग्री भी आ गया, तो इनका तो कोई दिक्कत नहीं है। एक है हमारे प्यारे साथी लोग जो हमसे ही पढ़ते हैं 2021 से 23 सत्र वाले, इसमें जो भी बी एड या डी एल एड एडमिशन लेंगे, ये कंफ्यूजन की स्थिति में है कि हम बहाल हो पाएंगे कि नहीं। मैं कहता हूं आप 110% बहाल होंगे, किसी की बात मत सुनना, चूंकि आपको पता है बहाली में लेट है, बहाली में फिलहाल लेट है, और खासकर प्राथमिक की, प्राथमिक मतलब 1 से लेकर 8वीं तक की बहाली में लेट है। और जो अभ्यर्थी 21 से 23 सत्र वाले अगर CTET भी क्वालिफाइड हो गए तब तो उनके लिए बल्ले बल्ले है। अब उसी में कुछ साथी बोल देंगे सर 2000 हम 22 में एडमिशन लिए हैं, चौबीस, 24 में मेरा डिग्री कंप्लीट होगा बीएड या डीएलएड का, और वो CTET पास कर गए, चूंकि होनहार बच्चे लोग हैं, पास किए, बधाई हो, रिजल्ट भी आ गया। लेकिन इस पर हम यही कहेंगे या जो है बाईस चौबीस में, चौबीस में कंप्लीट होगा बीएड डीएलएड, या कोई 2023 में एडमिशन लेने वाले हैं बीएड या डीएलएड में, उनका कंप्लीट होगा 25 में, तो वो भी चाहेंगे कि 25 तक बहाली नहीं आवे, है कि नहीं? क्योंकि दो साथी चाहेंगे, 23 वाले मुहान पे है कि जुलाई में मेरा एग्जाम होगा और रिजल्ट आ जाए, और ये तो थोड़ा लेट है क्योंकि 24 लेट होता है अगले साल, और 25 तो अभी विधानसभा तक जाएगा। तो मैं सभी 21 से लेकर 25 तक वाले को यही कहेंगे, 21 से 23 वाले आप 110% वैलिड है, बिंदास रहे, CTET पास कर गए तो बधाई हो। अब फिर ये मत कहिएगा कि सर कैसे होगा, हम फेल हो गए, तो ठीक है फिर पढ़िए, पढ़ाई में लग जाइए। और 22-24 वाले को बोलेंगे अगर राजनीति जिस प्रकार से होगा है, मैं क्या बोल रहा हूँ, बहाली 24 में चूंकि लोकसभा चुनाव है तो 25 में फिर बिहार विधानसभा चुनाव है मुख्यमंत्री जी वाला, तो 3.5 साल तो बीत ही गया, 4 साल बीत गया। हम बेरोजगार यानी बेरोजगार साथी हमारे जो युवा हैं उनकी कोई गलती नहीं है, सिस्टम के शिकार हो गए जिसके कारण बहाली नहीं देख रहे हैं, लेकिन क्या पता आप भी उस सिस्टम के शिकार हो और आपको फायदा मिल जाए। लेकिन आप अभी पढ़ाई कीजिए, अच्छे से पढ़िए, अभी आपका समय है, लेकिन फिर पढ़िए, हम इतना ही बस कहेंगे। और ये वाले एलिजिबल है। और एक क्वेश्चन इसी में एक और है, मैंने क्यों लिखा कौन कौन अप्लाई करेगा, तो जो भी अभ्यर्थी, जो कुछ अभ्यर्थी बोलते हैं सर हम फेल हो गए CTET में, फेल, मैं फेल हो गया CTET में, यानी कहने का मतलब ये है CTET में फेल हो गए। जैसे आपको पता है बिहार राज्य में शिक्षक बनने के लिए, बिहार राज्य में शिक्षक बनने के लिए अगर CTET में, CTET में, सीटीईटी में CTET में अगर मार्क्स अगर इतना है तो भी आप एलिजिबल है। अब कितना मार्क्स हम बता रहे हैं, इस पर मैं वीडियो बनाया हूं, आप देख लीजिएगा। जो भी जनरल है, अभी हम मेंस की बात कर रहे हैं, मैन, मैन मतलब पता ही है आदमी की, जो भी जनरल है या ईडब्ल्यूएस है, अभी ईडब्ल्यूएस को आरक्षण तो नहीं दिया गया, उन दोनों का अगर CTET में 90 मार्क्स है तो आप एलिजिबल है। और जो भी ईबीसी में आते हैं, ईबीसी या बीसी टू में, बीसी टू में उनका अगर बिरासी मार्क्स है वो भी एलिजिबल है। ध्यान दीजिएगा, जो एससी में है या एसटी में, हम बार बार इसमें बोलते हैं क्योंकि आप लोग वीडियो नहीं देखते हैं कुछ अभ्यर्थी, पचहत्तर मार्क्स, ध्यान दीजिएगा, अभी मैं पुरुष की बात किया हूँ, एससी एसटी या फिजिकली हैंडीकैप्ड यानी दिव्यांग है और पचहत्तर मार्क्स है तो आप एलिजिबल है। क्यों? क्योंकि आपको पता है सेंट्रल में, सेंट्रल में चूंकि सीबीएसई के द्वारा सेंट्रल CTET का एग्जाम लेती है, तो वहां पे एससी एसटी पचहत्तर पर फेल है, वही मैंने लिखा है, CTET में आप फेल है, लेकिन बिहार में एससी एसटी और पीएच को आरक्षण दिया गया है। अगर मिनिमम पचहत्तर है या पचहत्तर से ऊपर, पचहत्तर होना चाहिए, तो भी आप बिहार में, बिहार के बच्चे हैं, बिहार के निवासी हैं, तो बिहार के शिक्षक बहाली में आप बैठ सकते हैं। अभी मैं पुरुष वर्ग का बात किया हूं। फिर आप बोलेंगे सर सर्टिफिकेट तो नहीं निकलेगा डिजी लॉकर से, बिल्कुल नहीं निकलेगा। क्यों? चूंकि आप फेल है। सेंट्रल में एससी एसटी और पीएच का कितना लेता है, बिरासी पे पास माना जाता है, लेकिन बिहार सरकार में पचहत्तर या इससे ऊपर, अगर आपका बिरासी होता तब तो सर्टिफिकेट निकलता, लेकिन आपका बिरासी से भी कम है तो फेल है। लेकिन बिहार में आरक्षण के कारण आपको सर्टिफिकेट डिजी लॉकर से नहीं निकलेगा, मार्कशीट निकलेगा। मार्कशीट के आधार पर जब बहाली आएगी, हम बार बार बोल रहे हैं, तो आप एलिजिबल है। किसी की बात मत सुनना, छठे चरण के आधार पर अभी हम बोल रहे हैं। इसका अलग से लेटर निकाला गया था, bihar shikshak bahali छठे चरण जो दो हज़ार उन्नीस बीस में विज्ञप्ति आई थी उसमें दिक्कत नहीं हुआ था, ध्यान रखिएगा, ये हम पे विश्वास करके चलिए, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। आप चलते हैं, आप चलते हैं जो ओमैन है, ओमैन यानी जो महिला साथी है, महिला साथी के लिए एक चीज ध्यान दीजिएगा, जो भी महिला साथी है, जो भी महिला साथी है जो जनरल या ईडब्ल्यूएस में आती है, ध्यान से सुनिएगा, सेंट्रल में कितना नब्बे है, लेकिन आपका नब्बे नहीं आया, आपका आ गया मान लीजिए बिरासी नंबर, कोई महिला साथी है जनरल या ईडब्ल्यूएस से है, बिरासी या इससे ऊपर या नब्बे के बीच में, बिरासी से ऊपर है, बिरासी तक है, फिर भी आप पास माने जाएंगे बिहार के शिक्षक बहाली में। आप बहाल होने के लिए तैयार रहिए, मैं अब भी बोल रहा हूं, सर्टिफिकेट आपका नहीं निकलेगा क्योंकि सेंट्रल में आप फेल है, लेकिन बिहार में अच्छा फायदा मिलेगा। ईबीसी या बीसी टू जिसको ओबीसी कहते हैं, ओबीसी का दो बेटा बिहार राज्य में, एक अत्यंत पिछड़ा वर्ग, एक पिछड़ा वर्ग, उन दोनों को बिरासी ही चाहिए, जो सेंट्रल में भी उतना ही चाहिए, बिरासी या इससे ऊपर, तो इनका इतना है तो इनका सर्टिफिकेट भी निकलेगा और मार्कशीट भी निकलेगा डिजी लॉकर से, तो कोई दिक्कत नहीं है। अब फिर महिला की बात करते हैं, वही महिला जो एस सी एस टी या फिजिकली हैंडीकैप्ड में आते हैं, सेंट्रल में आपको तो बिरासी चाहिए, लेकिन आपको बिरासी आया नहीं, आपको पचहत्तर आया या इससे ऊपर, तो भी आप पास है बिहार में। हम बार बार बोल रहे हैं, रिपीट कर रहे हैं, क्यों? चूंकि याद हो जाए। और आपका सर्टिफिकेट नहीं निकलेगा डीजी लॉकर से, जो एक डेढ़ महीने में डीजी लॉकर पे सर्टिफिकेट और मार्कशीट आता है, तो आपका नहीं निकलेगा, क्योंकि सेंट्रल में आप फेल है। लेकिन मार्कशीट के आधार पे आप bihar shikshak bahali में सातवें चरण में फॉर्म भरना, जब वहां पूछेगा आप किस कैटेगरी में आते हैं, तो आप जिस भी कैटेगरी में आते हैं वो अवश्य फिल करना, मेल तो मेल, फीमेल तो फीमेल, ऐसी गलती मत करना, ठीक है। सर्टिफिकेट की चिंता तो नहीं है, कोई बोलते हैं कि सर सर्टिफिकेट नहीं निकलेगा, तो आप समझ गए हम क्या बोलना चाह रहे हैं, है ना। मुझे पूर्ण विश्वास है आप समझ गए होंगे। समझ गए होंगे तो कमेंट में अवश्य लिखिएगा कि सर मुझे बहुत अच्छे से समझ में आ गया। सातवें चरण में ऐसे अभ्यर्थी भाग लेंगे हंड्रेड टेन परसेंट, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं भैया। CTET exam जुलाई में होगा क्या? क्योंकि जो अभ्यर्थी या किसी कारणवश एक दो नंबर से छूट गए, चूंकि मेहनत तो सभी करते हैं, सभी के भाग्य में अच्छा नहीं होता है, कितने लोग धांधली बोलते हैं, मैं किसी, अब तो समय बीत गया, अब उस पर मैं नहीं जाऊंगा। मैं अब अगले CTET के एग्जाम में आप जुट जाइए, होली बिताइए, होली अच्छे से कीजिए, मजा लेके कीजिए, खूब डांस पार्टी कीजिए, माता पिता का आशीर्वाद लीजिए, गुलाल लगाइए। और मुझे लगता है जुलाई में होने का चांस है, ये मेरा अपना संभावना है। क्यों? अब देखिए मैं क्या बोला, CTET CTET क्या जुलाई में होगा? तो होने का संभावना है, जुलाई में होने का संभावना है। बोलिए क्यों? आप बताइए, अभी जो CTET का एग्जाम हुआ था दिसंबर वाला, एग्जाम कब हुआ? एग्जाम कब हुआ? एग्जाम कब से हुआ? एग्जाम कब से हुआ था? अट्ठाईस, अट्ठाईस दिसंबर से स्टार्ट हुआ था, 28 दिसंबर 2022 से स्टार्ट हुआ, और 28 दिसंबर से स्टार्ट हुआ। और इसकी, इसका जो नोटिफिकेशन आया था कब आया था बताइए? नोटिफिकेशन जो आया था वो आया था अक्टूबर में। एनालिसिस कीजिए, एनालिसिस कीजिए, पिछले साल अक्टूबर में, अक्टूबर में, अक्टूबर में, सर बोलेंगे सर को आता ही नहीं है, अक्टूबर में नोटिफिकेशन आया CTET दिसंबर 2022 का, और इसके दो महीना बाद या नवंबर छोड़ के दिसंबर से एग्जाम स्टार्ट हुआ। और रिजल्ट कब आया? और इसका रिजल्ट कब आया? इस बार तो बहुत जल्दी आ गया। रिजल्ट कब आया? रिजल्ट आया आपको 3 मार्च को, 3 मार्च को रिजल्ट आ गया, यानी 28 दिसंबर को एग्जाम स्टार्ट हुआ। एक चीज और भूल गए हम, 28 दिसंबर को एग्जाम खत्म, अ, स्टार्ट हुआ और सात फरवरी, सात फरवरी 2023 को खत्म हुआ। फरवरी बीता और 3 मार्च यानी एक महीना भी नहीं हुआ और रिजल्ट आ गया। इसका मतलब कहीं ना कहीं CTET चाह रही है पहले वाला नियम कि पहले क्या होता था, 2021 से पहले साल में दो बार होता था, एक जुलाई एक दिसंबर।
और ये CTET सीबीएसई बोर्ड के द्वारा ये दूसरी बार है जब ये ऑनलाइन मोड में एग्जाम लिया गया। तो अब CTET को यानी सीबीएसई बोर्ड को इतना अनुभव हो गया है कि अब फिर से वो सोच रही है, हो सकता है जैसा हम सोच रहे हैं कि मैं भी साल में दो बार लूँ। क्यों? साल में दो बार लेने का फायदा उनका ये होगा क्योंकि उनको कमाई भी हो जाएगा। अब तो ये भी कर दिया गया कि जो बीएड में एडमिशन लिए या डीएलएड में एडमिशन लिए हैं, पहले था एक साल फर्स्ट ईयर का रिजल्ट आएगा तब भरेंगे, नहीं अब तो नहीं, आपने एडमिशन लिया आप एग्जाम दे सकते हैं, तो कमाने का जरिया तो बढ़ गया, भले बहाली नहीं आवे वो अलग मुद्दा है, लेकिन सभी पैसा सोचते हैं। आप भी सोचते हैं कि हम दो पैसा कमावे, हम भी सोचते हैं, तो सीबी सीबीएसई भी सोच रहा है। अब देखिए एक चीज और बता दें, और एक चीज बताइए, जब ऐसा लग रहा है, जब एग्जाम जब एग्जाम फॉर्म नोटिफिकेशन और एग्जाम स्टार्ट होने में लगभग दो महीना का समय CTET देती है, तो हमें लगता है अभी मार्च में रिजल्ट आया, ये मार्च है, अभी मार्च बीता भी नहीं है, मार्च में क्या आया, रिजल्ट आया अभी, चलिए बहुत बढ़िया। अभी क्या है देखिए, अब अप्रैल आएगा, ध्यान दीजिएगा, फिर मई आएगा, फिर जून आएगा, फिर जुलाई आएगा। अब देखिए कितना समय है। तो सीबीएसई क्यों नहीं चाहेगी दो पैसा मैं भी कमा लूं, मार्च अभी स्टार्ट ही हुआ है। चलिए हो सकता है, हो सकता है अगर अप्रैल में फॉर्म आ गया, फॉर्म अप्लाई का डेट आ गया मान लीजिए, तब तो बात ही खत्म हो जाएगा। अगर अप्रैल में भी फॉर्म आता है तो आपके पास मई जून दो महीना का समय आपके पास बचेगा तैयारी करने के लिए। और जब दो महीना का समय है तो जुलाई में एग्जाम लेगा। अब तो सीबीएसई को भी अभ्यास हो गया कि ऑनलाइन एग्जाम लेने का, अब तो टेंशन नहीं है, दो बार का अनुभव हो गया है। और CTET में लगभग हमेशा तीस लाख लड़के फॉर्म भरते हैं और एक बच्चे का फॉर्म का कीमत लगभग छः सौ के सात सौ पड़ता है। जोड़ लीजिए CTET यानी सीबीएसई बोर्ड कितना कमाएगी, क्यों नहीं चाहेगा, अनुमान। अब इसमें भी उल्टा कमेंट करने वाले होंगे तो नहीं। अब सातवें चरण पे आते हैं, तो सातवें चरण के अभ्यर्थी के लिए ये हो सकता है जब नया नया CTET वाले जुटते चले जाएंगे तो फिर बच्चे की संख्या बढ़ते जाएगी, सीटों की संख्या कम है, ये आपको पता है। अभी आपको पता है एक से लेके आठवीं तक का जो सातवां चरण का शिक्षक बहाली आने वाला है बिहार में, इसमें आप सुनते होंगे बिहार में जो seventh phase होने वाला है, seventh phase, इसमें जो सुनते होंगे कि वन टू फाइव में जो सीट आएगा, सीट सीटों की संख्या वो कितना आएगा, लगभग अस्सी हजार इतना सीट होगा। और बच्चे कितना है, लगभग चार साल बीतने को है, चार साल से बिहार में शिक्षक बहाली नहीं हुआ अभी तक उन्नीस के बाद, तो बच्चे की संख्या बढ़ रहा है। मान लीजिए फिर जुलाई में हुआ, मेरा पढ़ाना काम है, हम तो पढ़ाएंगे ही, पक्षपात तो नहीं करेंगे, तो फिर जुलाई में होगा, मान लीजिए बहाली जुलाई तक नहीं आया, दिसंबर तक नहीं आया, फिर दिसंबर में भी हो गया, तब क्या कीजिएगा? तो अभ्यर्थियों की संख्या बढ़ती जाएगी, सीट तो इतना ही है, अस्सी हजार ही एक से आठवीं में सीट है। आज जब संख्या बढ़ेगी, जैसे जैसे विद्यार्थी का एक, एक समय देखिए, विद्यार्थी का विद्यार्थी का संख्या बढ़ रहा है, संख्या बढ़ेगा, जैसे ही संख्या बढ़ेगा तो क्या होगा, कट ऑफ भी हाई जाएगा, कट ऑफ भी हाई जाएगा। क्यों हाई जाएगा? सीट तो सीमित है, सीट तो मात्र इतना ही है, अब बच्चे बढ़ गए तो यानी जिसका हाई मेरिट बनेगा वही बहाल होंगे। तो आप लोग अब भी समय है, अपने आप को झकझोरिए, होली मनाइए। होली के बाद आप लोग प्लानिंग कीजिए अड़तीस जिला के अभ्यर्थी, मैं तो हूं साथ देने के लिए आपका, सही दिशा में, सही सोच के साथ, सही विजन के साथ। हो सके तो हमारा वीडियो भी शेयर कीजिए। ये मत सोचिए कि सर का व्यूज क्या बढ़ रहा है, नहीं सर, आप अपने लिए, आपके लिए हम उतना बोल रहे हैं, नहीं तो बकवास करने की मेरा आदत नहीं है सर, सही बोल रहे हैं। मैं जानता हूँ फिलहाल बहाली नहीं है, फिर मैं क्यों बोल रहा हूँ, क्यों? कितने लोग तो वीडियो छोड़ के चले गए होंगे स्किप करके। मुद्दों की बात करते हैं साहब, मुद्दों की बात करते हैं, और आपको पता है आप इतना प्यार देते हैं, इसीलिए मैं झूठ भी नहीं बोल सकता हूँ। ये मेरा अनुमान है, आप संभलिए। सभी सातवें चरण के पास अभ्यर्थी, CTET btet जो भी है, बिहार में ऐसे भी बेरोजगारी का आलम है, तमिलनाडु में देख लीजिए क्या होगा, वहाँ हमारे बिहार के साथी लोग को पीटा जा रहा है। और जब डाक बंगला पे पीटा गया बाईस अगस्त या और भी आंदोलन में, तो इस पर नीतीश और तेजस्वी जी को पता ही नहीं चला। तो सब नाटक है, सब राजनीति है, इस राजनीति के आप और हम भी शिकार हैं। तो इस चीज़ को समझिए, अब भी संभलिए और जोरदार आंदोलन करने का समय आ गया है। खाली बोलने से नहीं होगा, मैं तो बोलूँगा ही, मैं बहाल हूँ, लेकिन जाना तो आपको होगा। मैं भी जाता हूँ, क्यों? चूंकि आपको लगे कि मैं भी पहुँचा, लेकिन छुट्टी लेना होता है, सभी कुछ है, बहुत सारी बातें हो जाती है। और भी और भी साथी है यूट्यूब पे, वो तो जाते भी नहीं है, लेकिन हमें आप देखते होंगे साहब, क्यों? क्योंकि हमारे हमसे भी बच्चे बहुत पढ़े हुए हैं। और भविष्य के लिए जिनको भी CTET पढ़ना हो, जिनको भी CTET CTET पढ़ना हो, जिनको भी CTET पढ़ना हो, हम अच्छे से कोर्स स्टार्ट करेंगे पढ़ना। जिनको भी CTET पढ़ना हो तो हमारे naukari Tak को आप सब्सक्राइब कर लीजिए, और हो सकता है naukari Tak को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए। और हम यूट्यूब पे भी फ्री में क्लास लेंगे, लेकिन फ्री में लोग नहीं पढ़ते हैं, कुछ सभी जगह देखते हैं, पेमेंट करते हैं। आप बहुत सारे अभ्यर्थी का, बहुत सारे सर का पढ़ते होंगे, सचिन एकेडमी, हमारी हिमांशी मैम बहुत अच्छा पढ़ाती है। तो हम भी ऑफलाइन में थे, लेकिन हम भी आप सोच रहे हैं ऑनलाइन में बहुत न्यूनतम फी, बहुत न्यून फी, जैसे कि सीडीपी हो गया, तो हम सोच रहे हैं सीडीपी का एक सौ निन्यानवे रुपया ले, ये भी मेरा सोच है। जैसे मैथ हो गया तो मैथ का मात्र एक सौ निन्यानवे ले, इसी प्रकार हम सोच रहे हैं कोर्स लॉन्च करें, तो उस पर हम बाद में बात करेंगे। अभी आप लोग होली मनाइए, आप लोग बताइएगा, रिव्यू दीजिएगा। इसके लिए एक दो हम टीचर भी रखेंगे, क्योंकि आपको पता है मैं पहले नंबर भी दिया था, कुछ लोग कॉल भी करते, मैं नहीं उठा पाता हूँ। मैं क्यों बोला, चूँकि हमें अच्छा भी बोलते हैं तो दस परसेंट पाँच परसेंट गाली देते हैं, धमकी देते हैं, आप क्यों आवाज़ उठाते हैं, क्यों बोलते हैं।
तो सर हम भी इंसान हैं, हमें भी डर लगता है, हमें भी मेरे पास बाल बच्चे हैं, तो इसीलिए हमारी भावनाओं को समझिए। लेकिन नंबर हम देंगे, अब हम आपको एक टीम का नंबर देंगे, अपने टीम एक दो उसमें रहेंगे, आपका कॉल उठाएंगे, कुछ दिन का समय दीजिए, ठीक है सर। चलिए अब बहुत बातें हो गई, वीडियो लंबा हो गया होगा, और चलिए इस बात को, और लास्ट में परेशान बिल्कुल नहीं होना है, परेशान बिल्कुल नहीं होना है। आप हम पे विश्वास करके चलिए, और आपको भी पता है जो हमसे पढ़े होंगे फ्री ऑफ कॉस्ट यूट्यूब पे मैं क्या पढ़ाता हूँ क्या नहीं, आपको पता चल गया होगा। और बहाली में भी आपको दिक्कत नहीं होगा, बस बहाली आने दीजिए। उस समय हमारे चैनल पे बहुत सारे हम होगा तो वकील तक को लाएंगे, एडवोकेट को लाएंगे कि आपके डॉक्यूमेंट में क्या हो गया, या CTET के जब फॉर्म भरे थे तो एडमिट कार्ड में दिक्कत हो गया, ये सब मुद्दा पे एफिडेविट कैसे बनेगा, आवासीय जातीय सब सब मुद्दा पे वो एडवोकेट आपको बताएंगे वकील साहब। लेकिन अभी जब बहाली नहीं है तो अभी लाएंगे तो आपके लिए फ़ायदा नहीं है। लेकिन फिर भी डॉक्यूमेंट वाला, जिसको डॉक्यूमेंट पे वीडियो चाहिए कि सर कौन कौन डॉक्यूमेंट तैयार कर ले बहाली के लिए, तो आप यूट्यूब में, यूट्यूब में जाना, यूट्यूब में खोलना, यूट्यूब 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 खोलना, यूट्यूब यूट्यूब खोलना, यूट्यूब खोलने के बाद ऊपर में, ऊपर में बोलना, बोलना या लिखना bihar shikshak bahali में, bihar shikshak bahali में डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगेगा, bihar shikshak bahali में डॉक्यूमेंट, डॉक्यूमेंट कौन कौन लगेगा, तो आपको मेरा वीडियो खुल जाएगा। डॉक्यूमेंट कौन कौन सा लगेगा, क्योंकि बहुत सारे लोग बोलते हैं सर इस पर वीडियो बनाइए, मैं ऑलरेडी वीडियो बना दिया हूँ कौन कौन सा लगेगा, तो आपको naukari tak का वीडियो खुलेगा, उसमें मेरा फेस होगा, आप देख लीजिएगा, इस पे भी वीडियो बना हुआ है। दूसरा एक कमेंट ये भी होता है, स्क्रीनशॉट लीजिए, एक कमेंट ये भी होता है कि सर मेरिट कैसे बनेगा, तो यूट्यूब में, यूट्यूब में, यूट्यूब खोलना, उसमें बोलना bihar shikshak bahali में, bihar shikshak bahali में यूट्यूब खोलने के बाद बोलना उसमें bihar shikshak bahali में मेरिट कैसे बनता है, तो आपको मेरा ही वीडियो दिखेगा, मेरिट कैसे बनता है। बहुत लोगों को मेरिट कैसे बनता है तो आपको naukari tak वाला वीडियो दिख जाएगा। आराम से रिलैक्स होकर देखिए। जिस प्रकार देखिए हम कुछ चीज़ बोलते हैं, बोलिएगा सर प्रचार नहीं, चूँकि अब हर चीज़ पे मैं वीडियो बनाया हुआ हूँ, ऐसे ही naukari tak खोलिएगा, naukari tak खोलने के बाद ऊपर में देखिए ना वहाँ सर्च, इसमें बोलिएगा bihar shikshak bahali में मेरिट कैसे बनता है, आपको सब दिख जाएगा। जो भी डॉक्यूमेंट चाहिए naukari tak बोलिएगा तो दिखेगा। चलिए वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। और फिर से हम बोलेंगे होली की ढेर सारी शुभकामनाएं। हो सकता है तो हम भी अपने घर से होली का वीडियो डालेंगे। वैसे हम होली कम मनाते हैं, लेकिन आप सभी के साथ तो हम नहीं हैं, वर्चुअली आपसे हम मिल नहीं पाते हैं, ऑनलाइन में है, कैमरा के सामने है, तो आपसे मुलाकात कैमरे पे ही होती है, लेकिन अपने जीवन का कुछ कुछ पल आपको हम दिखाना चाहते हैं। तो आप लोग वैसे वीडियो को देखिएगा, आप भी मस्ती कीजिएगा और अपने फैमिली में कहिएगा मेरे सर है पृथ्वी जी और आप भी मेरे सर हैं, तो आप भी अपना कमेंट कीजिएगा। ठीक है, चलिए आज के वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।